हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे Australia women versus Pakistan women के बीच जो फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच होने वाला है उस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की चार टीम्स, न्यू रूल के according plus weather news plus pitch report plus कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी, कौन सी वीक रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, प्लस बाई की picks plus weather news plus pitch report, ये सारी चीज़ें वन बाय वन डिस्कस करेंगे, प्लस बाई की पिक भी। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आप स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है। पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे ही उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो वीडियो के नीचे कमेंट में आपको दिया हुआ है। ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। और एक चीज़ जरूर ध्यान रखना, जब टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो सही तरीका सिर्फ एक ही है कि यार लिंक का यूज़ करना जो वीडियो के नीचे कमेंट में आपको दिया हुआ है। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे। देखो जो वेन्यू रहने वाला है वो यहाँ पे नॉर्थ सिडनी ओवल सिडनी में मैच रहने वाला है, ध्यान रख के चलना। वेदर क्लियर है, रेन का कोई भी चांस नहीं है। इन्वेस्टमेंट अपने अकॉर्डिंग करके चलना, मतलब अपने अकॉर्डिंग मतलब इन्वेस्टमेंट ठीक ठाक कर सकते हो। बाकी अगर देखो तो वेदर के बारे में क्लियर तो है, बट थोड़े बादल देखने को जरूर मिल सकते हैं। और नाइट के टाइम बारिश बताई जा रही है, सुबह के टाइम पे नहीं बताई जा रही है। बाकी टीम कौन सी जीतेगी, यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया वुमेन की टीम की जीतने के हाई चांस रहने वाले इस मैच में। और अगर बात किया फॉर्मेट है टी ट्वेंटी का, एवरेज स्कोर इस ग्राउंड पे अच्छा खासा बैटिंग पिच है, ध्यान रख के चलना। अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है तो एक सौ पैंसठ के ऊपर स्कोर देखने को मिल सकता है। अदरवाइज अगर पाकिस्तान पहले बैटिंग करेगी तो एक सौ बीस या उसके नीचे भी स्कोर देखने को मिल सकता है। अच्छी बैटिंग पिच है क्योंकि थर्ड वनडे मैच जो हुआ था, इन तीन वनडे मैच ऑलरेडी इन दोनों के बीच अभी हो चुके हैं, जिसमें थर्ड वनडे मैच में सेम ग्राउंड पे मैच हुआ था, जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने पहले बैटिंग करते हुए तीन सौ छत्तीस बनाए थे। तो इससे चीज़ शो होती है कि बैटिंग के लिए एक अच्छी पिक है। और पाकिस्तान ने बाद में चेस करते हुए दो सौ छत्तीस या छब्बीस के आसपास स्कोर किया था। तो पाकिस्तान ने ठीक ठाक स्कोर किया। इससे चीज़ शो होती है कि बैटिंग के लिए एक अच्छी पिच है। और खासकर से जब ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करेगी तो आप हाई स्कोर एक्सपेक्ट कर सकते हैं एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी के आसपास भी। बाकी पिच रिपोर्ट बैटिंग के लिए अच्छी पिच है और कहीं ना कहीं फास्ट बॉलर को थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट उस ग्राउंड पर मिल सकता है। बाकी अगर बात की जाए बाई की पिक जो रहने वाली है, उसमें मेरी जो रहने वाली गार्डनर रहेगी बाई की पिक। बाकी सेल की पिक जो रहने वाली है, एक चीज ध्यान रखना कि टॉस के बाद अगर टॉस देख के पता चल जाएगा आपको, अगर पाकिस्तान की टीम पहले बैटिंग करती है उस केस में पाकिस्तान के बॉलर्स को सेल कर देना, ध्यान रख के चलना। मतलब ऑस्ट्रेलिया पहले batting, sorry if Australia bat second, हाँ ऑस्ट्रेलिया पहले बैट मतलब बॉलिंग करती है बाद में बैटिंग करती है, मतलब पाकिस्तान का मतलब इनडायरेक्टली पहले बैटिंग करेगी, उस केस में आप पाकिस्तान के बॉलर्स को सेल कर सकते हो, ध्यान रख के चलना। बाकी पॉसिबल प्लेइंग इलेवन टीम की जो रहने वाली वो क्या रहेगी, यहाँ पे बेथ मूनी आपको ओपनिंग करते हुए नजर आएंगी, जो कि अच्छी फॉर्म में थी वनडे सीरीज में। और साथ ही साथ अगर बात की जाए तो यहाँ पे इंडिया के अगेंस्ट अभी रिसेंट में सीरीज रही थी उसमें भी अच्छी फॉर्म में नजर आई थी बेथ मूनी। लास्ट तीन मैच टीम के लिए एक सौ इक्यानवे रन मारे हैं बेथ मूनी ने, इनफॉर्म प्लेयर है और लेफ्ट हैंड बैट्समैन है प्लस विकेट कीपर है, तो कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट भी आपको बेथ मूनी देगी। और अभी रिसेंट में वर्ल्ड की number one T twenty number two number two पे नंबर टू पे है टी ट्वेंटी बैट्समैन में। लेफ्ट हैंड बैट्समैन बहुत कंसिस्टेंट है, मेरे अकॉर्डिंग इनकी टीम की सबसे कंसिस्टेंट बैट्समैन है और सबसे कंसिस्टेंट परफॉर्मर है बेथ मूनी। लास्ट दो तीन साल तो उठा के देखो तो कंसिस्टेंट परफॉर्म किया ऑस्ट्रेलिया के लिए, कैप्टन थे अपने के लिए परफेक्ट पिक है, कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट देगी, प्लस ओपन करे और इनफॉर्म प्लेयर है। रिसेंट जो अभी तीन वनडे सीरीज, तीन मैच की वनडे सीरीज हुई है इन दोनों टीम्स के बीच, ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के, उसमें तीन मैच में एक सौ इक्यानवे रन मारे हैं, तो वनडे सीरीज में भी अच्छी फॉर्म में थी बेथ मूनी। बाकी है ग्रेस हैरिस, अपने रिसेंट में इंडिया के अगेंस्ट सीरीज में देखा होगा फिनिश करने आती है लास्ट में, और आपने देखा होगा हर मैच में पंद्रह पंद्रह बॉलों में तीस तीस चालीस चालीस रन बना के जा रही थी, तो बहुत ही अच्छी पावरफुल हिटर बैट्समैन है और कम बॉलों में ज़्यादा स्कोर कर सकती है। देखो जनरली इसने इंडिया वाले मैच में यहाँ पे हैरिस ने मिडिल ऑर्डर में खेला था, बट यहाँ पे एलिसा हेली अवेलेबल नहीं है, तो मुझे लगता है कि हैरिस से ओपन करवाई जा सकती है, क्योंकि जो बिग बैश होता है वुमेन का उसमें ग्रेस हैरिस ओपन करती है यहाँ पे ब्रिस्बेन हीट्स के लिए करती थी, तो एक अच्छी खासी ओपनिंग ओपनिंग बैटिंग बैट्समैन है, तो एक्सपेक्टेड है करिए। अगर ओपन करना है फिर आपके लिए टीम में इंपॉर्टेंट बन सकती है, चाहे स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग में। और हिटर है, bats perform versus India India against बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही थी। बाकी मेग लैनिंग जो राइट हैंड राइट हैंड बैट्समैन है प्लस कैप्टन है, ध्यान रख के चलना, इनकी टीम की सबसे बेस्ट बैट्समैन है आज से काफ़ी लंबे टाइम से अगर आप देखोगे तो आई थिंक सबसे ज़्यादा सेंचुरीज जो है शायद वो मेग लैनिंग के नाम है पूरी लाइनअप पे, तो बहुत अच्छी प्लेयर है यहाँ पे और काफ़ी कंसिस्टेंट भी रहती है। और अभी रिसेंट में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में नंबर फाइव नंबर पे बैट्समैन है यहाँ पे मेग लैनिंग, और तीन मैच है वन थर्टी नाइन स्कोर किया यहाँ पे वनडे सीरीज में मेग लैनिंग ने, तो इंपॉर्टेंट बनेगी चाहे टीम पहले बैटिंग करे चाहे बाद में भी फर्स्ट बैटिंग करने आती है। बाकी तालिया मैग्रा ने right hand batsman plus fast bowler, अभी रिसेंट में number one T twenty batsman है यहाँ पे तालिया मैग्रा, और लास्ट तीन मैच टीम के लिए तीस रन बनाए और एक विकेट लिया यहाँ पे। वनडे सीरीज में वनडे सीरीज में उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं रह पाई, बैटिंग उतनी नहीं मिल पा रही थी क्योंकि टॉप ऑर्डर इनका अच्छा स्कोर कर रहा था, बाकी बॉलिंग से सिर्फ एक विकेट निकाल पाई, तो टीम में ले सकते हो। और कैप्टन और वाइस कैप्टनसी के लिए मैं इतनी प्रेफर नहीं करूंगा, मीडियम फास्ट बॉलिंग करते जरूरत।
बाकी एलिस पेरी के बारे में बात की जाए तो शायद मैं इस स्मॉल लीग में इग्नोर कर सकता हूँ। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि इनके जो टॉप ऑर्डर है वो स्ट्रांग है और होता क्या है कई बार कि नीचे वालों की बैटिंग नहीं आ पाती, खासकर से अगर ऑस्ट्रेलिया की पहले टीम बॉलिंग करती है बाद में बैटिंग करती है, उस केस में शायद मैं यहाँ पे पैरी को टीम से ड्रॉप भी कर सकता हूँ, क्योंकि पैरी से मुझे लगता है ज़्यादा ओवर नहीं करेगी, सिर्फ एक या दो ओवर मैक्सिमम कर सकती है, या फिर शायद बॉलिंग ना करे, ये भी देखने को मिल सकता है। बट बैटिंग से अगर बात की जाए तो यहाँ पे अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करेगी तो ट्राई कर सकते हो, बट यहाँ पे अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग करते हो उसके बाद में शायद मैं ड्रॉप करूंगा, क्योंकि हो सकता है कि यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की टीम से बॉलिंग ना करने का मौका मिले, करे तो एक आधा ओवर करे, बाकी बैटिंग से हो चांस ये रहेंगे कि टॉप ऑर्डर इनका जिता दे, फिर शायद पैरी की बैटिंग ना पाए। वैसे बेस्ट ऑलराउंडर है, बट टी ट्वेंटी से फॉर्मेट में ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। इंडिया सीरीज भले ही अच्छी रही हो, बट यहाँ पे ध्यान रख के चलना, मैग लाइनिंग के आने से एक यहाँ पे स्पॉट फिक्स हो गया और मैग लाइनिंग इतनी जल्दी विकेट देती नहीं है ना बैट्समैन, ये टॉप ऑर्डर इनका स्ट्रॉन्ग है इस केस में। राइट हैंड बैट्समैन है, फास्ट बॉलर है पैरी। बाकी वनडे सीरीज उतनी अच्छी नहीं रही, बॉलिंग से कोई विकेट नहीं मिला, बैटिंग से तीन बजे सत्रह रन मारे थे। बाकी यहाँ पे है Ashleigh Gardner, T twenty specialist, ध्यान रख के चलना, अभी रिसेंट में number one T twenty allrounder है यहाँ पे एशले गार्डनर, ध्यान रख के चलना, number one T twenty allrounder. India against series अच्छी रही थी यहाँ पे, फिनिशर है और लंबे लंबे छक्के लगाते हैं। मेरे अकॉर्डिंग ऑस्ट्रेलिया की टीम में सबसे पावरफुल बैट्समैन है जो बहुत लंबे छक्के लगाती हैं, इवन यहाँ पे मैन में जो छक्के लगाते हैं उनसे भी मैच कर लेती है। तो ऐसे प्लेयर इसलिए गेम कम बॉल में बड़ा स्कोर कर सकती है। और दूसरी ग्रेस हैरिस जो ये भी पावरफुल हिटर है, तो ये दो बहुत पावरफुल हिटर है और number one T twenty allrounder है और right hand batsman off spin bowler है। लास्ट तीन मैच टीम के लिए उन्नीस रन बनाए, पांच विकेट लिए यहाँ पे एशले गार्डनर ने। कैप्टन से कैप्टनसी के लिए एक अच्छी पिक हो सकती है। बाकी Annabel Sutherland fast bowler, right hand batsman, मैं ग्रैंड लीग के लिए रिकमेंड करना चाहूँगा और तीन मैच छब्बीस रन बनाए वनडे सीरीज में और तीन विकेट लिए, मैं ग्रैंड लीग के लिए रिकमेंड करूँगा, फास्ट बॉलर है। मेगन शूट मेरे अकॉर्डिंग ऑस्ट्रेलिया की सबसे बेस्ट बॉलर है और आज से नहीं काफ़ी लंबे टाइम से यहाँ पे विकेट टेकर बॉलर रही है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जिताए हैं, वर्ल्ड कप जिताए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बैट्समैन बॉलर रहती है आपके लिए यहाँ पे। ऑस्ट्रेलिया के पॉइंट ऑफ व्यू से मेगन शूट फास्ट बॉलर है, मैं टीम में जरूर लेके जाऊंगा, यहाँ पे ध्यान रख के चलना। भले इंडिया वाली सीरीज उतनी अच्छी नहीं रही बट होम कंडीशन का फ़ायदा यहाँ पे मेगन शूट को मिल सकता है। और अभी रिसेंट में लीडिंग विकेट टेकर भी रही थी बिग बैश वुमेन में। बाकी यहाँ पे है Jess Jonassen, left arm orthodox spin bowler, काफ़ी लंबे टाइम से अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आ, इंडिया के साथ वनडे इंडिया के साथ टी ट्वेंटी सीरीज में मौका नहीं मिल पाया था, बट ध्यान रख के चलना, आ, बहुत टॉप की ऑलराउंडर है, ध्यान रख के चलना। अगर ये वनडे सीरीज होती तो मैं टीम में जरूर लेता, कैप्टन और कैप्टनसी भी करता। और वैसे अगर देखा जाए तो टीम में ले सकते हो क्योंकि तीन से चार ओवर पूरे करती है और डेथ ओवर्स हो या फिर कहीं भी बॉलिंग कर लेती है, विकेट टेकर बॉलर है। वनडे सीरीज में तीन मैच में चार विकेट लिए, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है और left arm orthodox spin bowling करती है।
एलेना किंग और यहाँ पे वेयरहम में से कोई एक खेलेंगी। वेयरहम देखो यार आ, ये एलेना किंग से पुरानी प्लेयर है, क्योंकि पहले वेयरहम रेगुलर ऑस्ट्रेलिया की टीम की पार्ट थी, बट रिसेंट में बीच में शायद क्यों, क्यों रीज़न नहीं पता क्यों नहीं खेल रही थी, कुछ इंजरी थी क्या थी, क्योंकि डोमेस्टिक मैचेस भी नहीं खेल रही थी वेयरहम। अब वापिस आई तो शायद हो सकता है कि एलेना किंग की जगह मौका मिल जाए फिर एलेना में से दोनों, क्योंकि दोनों ही टॉप स्पिन बॉलर है, टीम में जरूर लेके जा सकते हो। वनडे सीरीज में तीन से तीन विकेट लेते हैं यहाँ पे किंग ने। बाकी यहाँ पे है brand Darcie Brown, fast bowler, wicket taker bowler, दो मैच में पांच विकेट लिए वनडे सीरीज में। डेथ ओवर्स पंद्रह से बीस ओवर के बीच में आपको ब्राउन शूट, गार्डनर और सदरलैंड बॉलिंग करते नजर आएंगे। बेंच में है ग्राहम, जिनने इंडिया अगेंस्ट अच्छी परफॉर्मेंस की थी, मीडियम फास्ट बॉलर है, छोटे रनअप से डालते हैं, राइट हैंड बैट्समैन है। और किम गर्थ भी फास्ट बॉलर है, इंडिया के साथ अगेंस्ट उतनी अच्छी सीरीज अच्छी नहीं रही थी। अब देखो इंपॉर्टेंट प्लेयर जो रहेंगे, जिनके आगे मैंने राइट किया हुआ है ना, राइट का साइन किया हुआ है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर तो वो रहने वाले हैं ही, ठीक है। बट एक चीज़ जरूर ध्यान रख के लग के चलना है, जिनके आगे मैंने जो फायर का साइन किया है इनको टीम से बिल्कुल मिस मत करना, ये गेम चेंजर प्लेयर रहेंगे और उनको टीम से बिल्कुल भी मिस मत करना किसी भी कॉस्ट में, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाले हैं। पाकिस्तान वुमेन के बारे में बात किया तो मुनीबा अली ओपनिंग करते हुए नजर आ सकती हैं, विकेट कीपर है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है। तीन मैच में टीम के लिए पैंतालीस रन बनाए हैं टी वनडे सीरीज में, ओपनिंग करने आएंगे, मिनी ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बाकी यहाँ पे है सिद्रा अमीन, जो कि लास्ट एक साल से काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस रही है, इंटरनेशनल में सेंचुरीज मारी है, बट वनडे सीरीज में थोड़ी फ्लॉप रही, तीन में से सिर्फ चालीस रन मारे और टी ट्वेंटी सीरीज और ग्रैंड लीग में ट्राई करना स्मॉल लीग के लिए थोड़ा सेफ नहीं मानता, राइट हैंड बैट्समैन है। जावेरिया खान अब रिसेंट रेगुलर बेसिस पे टीम पे खेलती नहीं है और बहुत अच्छी बैट्समैन जरूर है, थोड़ा स्लो खेलती है, पावरफुल नहीं है इतनी, और थोड़ा सिंगल डबल ज़्यादा खेलती है, तो आप मान सकते हो कि ऐसी प्लेयर है कि एक साइड लगी रहेगी, सिंगल डबल सिंगल डबल तीस चालीस रन करके दे सकती है। जावेरिया खान तो ग्रैंड लीग के लिए ट्राई करना, मिस मत करना जावेरिया खान को, राइट हैंड बैट्समैन है। पहले रेगुलर खेलती थी बट अब टीम से बाहर और अंदर रहती है। बाकी यहाँ पे बिस्मा मारूफ जो कैप्टन है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है और बहुत अच्छी बैट्समैन है, right hand left hand batsman है और वनडे सीरीज में तीन मैच तिरानवे रन मारे थे। बाकी Omaima Sohail right hand batsman, off spin bowler, तीन मैच बयालीस रन दो विकेट है, वनडे सीरीज की परफॉर्मेंस रही थी। और बॉलिंग ऑलराउंडर सेक्शन में टीम में लेके जा सकते हो ओमाइमा सोहेल को, इंपॉर्टेंट और सेफ ऑप्शन रहेगी क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करके देने वाली है। और top order batsman left hand batsman है, तो यहाँ पे आपको बॉलिंग करते हुए नजर आ सकती है। नीदा दार मैं बोलूंगा सिर्फ एक लौती प्लेयर ऐसी है पाकिस्तान की टीम में जो आप किसी भी कॉस्ट में इग्नोर नहीं करोगे, और ऐसे प्लेयर है जो पाकिस्तान को जितवा सकती है और आ, ऐसे प्लेयर है जो मतलब बोल सकते हो कि सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है इनकी टीम की। वनडे सीरीज भी अच्छी रही, तीन मैच एक सौ बारह रन दो विकेट। और एक लौती प्लेयर है पाकिस्तान की जो चाहे वनडे चाहे कोई रैंकिंग हो, चाहे बैटिंग हो या बॉलिंग हो या ऑलराउंडर, ऑलराउंडर पे नंबर सेवन पे है यहाँ पे दार में। बाकी पाकिस्तान की कोई भी प्लेयर किसी भी बॉलिंग और मतलब ना बॉलिंग सेक्शन बॉलिंग में अवेलेबल है टॉप टेन में, ना बैटिंग में अवेलेबल है, तो ध्यान रख के चलना।
अगर इनकी टीम से किसी को कैप्टनसी कैप्टनसी का बन है तो यहाँ पे दार ऑप्शन है। बाकी Aliya Riaz right hand batsman fast bowler अपनी उतनी बॉलिंग करती नहीं है, बैटिंग में फिनिशिंग का रोल करती है। डियाना बैग ने तीन मैच में तीन विकेट लिए, बहुत एक्सपीरियंस बॉलर है, काफी लंबे टाइम से खेल रही है, टीम में ट्राई कर सकते हो, खासकर अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है और पाकिस्तान पहले बॉलिंग करती है उस केस में। Nashra Sandhu left arm orthodox regular player है और काफी लंबे टाइम से खेल रही है अपनी टीम में। ग्रैंड लीग में ट्राई करना, विकेट टेकर बॉलर है Nashra Sandhu, left arm orthodox. Fatima Sana को मैं टीम में जरूर लूंगा बॉलिंग सेक्शन में, ध्यान रख के चलना, भले ही बॉलिंग में दिया पर एक ऑलराउंडर है। तीन मैच पैंतीस रन तीन विकेट, अभी रिसेंट में जो वनडे सीरीज गई है उसमें अच्छी परफॉर्मेंस रही है और डेथ ओवर से बहुत अच्छी बॉलिंग करती है। अगर पाकिस्तान पहले बॉलिंग करेगी उस केस में टीम में जरूर ले सकता हूँ यहाँ पे फातिमा सना को। भाई गुलाम फातिमा है यहाँ पे, सिदरा इकबाल है, इनमें से कोई एक या फिर अनवर या फिर तूबा हसन, इन चारों में से कोई एक खेल सकती है टीम में। फातिमा लेग स्पिन बॉलर है, Iqbal left arm orthodox, Anwar fast bowler है और तूबा हसन लेग स्पिन बॉलर है। कोई भी खेलेगी उतनी इंपॉर्टेंट हमारे लिए कोई रहेगी नहीं स्मॉल लीग में। बेंच में है नवाज, दो मैच बीस रन यहाँ पे, wicket keeper one day series की परफॉर्मेंस। शम्स ने एक मैच में तीस रन बनाए यहाँ पे वनडे सीरीज में और ए ओपनिंग की थी जब ये खेली थी। बाकी A Naseem right hand batsman और Imtiaz right hand batsman fast bowler. Important बोलोगे तो डेफिनेटली अपने लिए जो बनने वाली है वो रहेंगे यहाँ पे बिस्मा मारूफ, ओमाइमा सोहेल, नीदा दार, फातिमा सना, ये प्लेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे जिनको आपको किसी भी कॉस्ट पे टीम से मिस नहीं करना। डेथ ओवर्स में आपको पंद्रह से बीस ओवर के बीच में यहाँ पे नीदा दार, फातिमा सना और डियाना बैक बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे, ध्यान रख के चलना। फिलहाल मैं आपको एक स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की आपको यहाँ पे चार टीम दूंगा ओल्ड पॉइंट सिस्टम के अकॉर्डिंग, और सॉरी यहाँ पे न्यू रूल न्यू रूल्स के अकॉर्डिंग। और अगर बात की जाए तो मैं आपको सेम टीम के किसी भी ऐप पे लगा सकते हो। बाकी मेरी जो इन्वेस्टमेंट रहेगी स्मॉल लीग में vision11 ऐप पे रहेगी। लास्ट ढाई साल से खेल रहे, बहुत अच्छी अर्निंग्स और विनिंग्स करी। आप भी इस ऐप में खेल के अच्छी खासी अर्निंग्स और विनिंग्स कर सकते हो। इस ऐप का लिंक जब टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ मिल जाएगा। रेफर कोड आपके लिए सेम एज ऑलवेज रहने वाला है, D O C T O R. Refer code doctor डालोगे तो फ्री का बोनस मिल जाएगा। दूसरे हमारे Fantasy Doctor की फैमिली में ऐड हो जाओगे, जिससे आपको फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी ऐप में। तो रेफर कोड का जरूर उसके लिए साइन अप करते हैं जैसे मैंने आपको बताया, ध्यान रख के चलना। और एंट्री फीस बहुत कम है, ना कोई क्रेडिट का इश्यू आता है और, और काफ़ी अदर बेनिफिट है, कंपटीशन में काफ़ी कम है। मैं, मेरी जो स्मॉल लीग की टीम रहेगी, जो main old rule old rule बोल सकते हो या फिर बाकी सब ऐप्स है उनमें जो मेन मतलब बोल सकते हो कि अभी पुराने वाले रूल्स है, तो यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग देखोगे तो ये टीम बन सकती है मेरी। यहाँ पे मैंने ये टीम क्रिएट की, चार प्लेयर मैं लूँगा पाकिस्तान के और सात प्लेयर लूंगा मैं इंडिया के, ओ सॉरी सॉरी यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के। और अगर न्यू रूल के अकॉर्डिंग जाओगे तो फिर आप एक टीम के मैक्सिमम दस प्लेयर ले सकते हो, ध्यान रख के चलना। देखो मैंने बेथ मूनी को लिया यहाँ पे क्योंकि मिस नहीं कर सकता, ग्रैंड लीग में ट्राई करना ली को।
बाकी यहाँ पे मैंने बैटिंग में लिया मैग लैनिंग को, बिस्मा मारूफ को और तालिया मैग्रा को। बाकी आप जरूर जा सकते हो, यहाँ पे मैं शायद कर सकता हूँ। यहाँ पे मैं मैग्रा अगर ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बॉलिंग करती है उसके समय मैं हैरिस को ट्राई कर सकता हूँ, क्योंकि ओपन करेंगे मुझे लगता है यहाँ पे हैरिस और मारूफ के साथ जा सकते हैं। इसके अलावा सिद्रा अमीन ग्रैंड लीग की पिक बनेंगी। जावेरिया को ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई करना, विकेट नहीं देती, सिंगल डबल करके खेलती है और छोटी इनिंग्स खेल सकती है, बट इफेक्टिव रहेगी ग्रैंड लीग के लिए। इसके अलावा आलिया रियाज का जो रोल है वो फिनिशर का है। शम्स खेलेगी तो एक्सपेक्टेड है कि ओपन करेगी, थर्ड मैच में ओपन किया था। बाकी अलीसा पेरी को मैं थोड़ा रोल इंपॉर्टेंट नहीं दे रहा क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी बोल सकते हो कि एक टीम में मैक्सिमम सात प्लेयर ले सकते हैं हम। बाकी नीदा दार, ओएमा सोहेल और यहाँ पे मैंने गार्डनर को लिया। अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग कर सॉरी यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है, पाकिस्तान पहले बॉलिंग करती है, उस केस में यहाँ पे डायना बैक के साथ जा सकता हूँ मैं उमायमा सोहेल की जगह, ध्यान रख के चला, या नसरा संधू के साथ जा सकता हूँ। बाकी फातिमा को मैं जरूर लेके जाऊँगा और ब्राउन के साथ गया हूँ, जैस जोनासन के साथ गया हूँ। और यहाँ पे वेयरहम और किंग में से कोई एक खेलेंगी तो उनको आप ट्राई कर सकते हो मिनी ग्रैंड लीग वगैरह में। इसके अलावा कोई और बॉलिंग में पाकिस्तानी खेलते हैं उतना इंपॉर्टेंट नहीं समझूंगा। और गर्थ और सदरलैंड में से कोई एक खेलेंगी, चांस सदरलैंड के, सदरलैंड को ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। कैप्टन जो मेरी रहेगी वो है यहाँ पे बेथ मूनी, वाइस कैप्टन मेरी रहेगी वो है एशले गार्डनर। तो कैप्टन तो मेरी कंफर्म है, वाइस कैप्टन मैं चेंज कर सकता हूँ, लैनिंग को कर सकता हूँ, डार्सी ब्राउन को कर सकता हूँ, जैस जॉनसन को कर सकता हूँ या मैग्रा को कर सकते हो। और अगर पाकिस्तान से किसी को ट्राई करना सिर्फ एक लौती ऑप्शन है वो है नीदा दार। अब आते हैं, ये मेरी स्मॉल लीग की टीम रहेगी। देखो बाकी नए रूल्स के अकॉर्डिंग अगर बात किया तो क्या टीम रहेगी। देखो न्यू रूल के अकॉर्डिंग मेरी जो टीम रहेगी वो ये रहेगी। मैंने यहाँ पे टीम न्यू रूल्स के अकॉर्डिंग करी। यहाँ पे मैंने नौ प्लेयर पाकिस्तान के लिए, सॉरी ऑस्ट्रेलिया के लिए, दो पाकिस्तान के लिए। यहाँ पे मैंने बेथ मूनी को लिया है, यहाँ मैंने लिया है मैग लैनिंग को, बिस्मा मारूफ को। और अगर पाकिस्तान पहले बॉलिंग कर दे उसके साथ बिस्मा की जगह मैं यहाँ पे फातिमा सना या फिर डियाना बैक के साथ जाऊँगा। ये मैंने टीम जनरली सोच के बनाई, ऑस्ट्रेलिया अगर पहले बॉलिंग करती है उस केस में, ठीक है, ध्यान रख के चलना। वो टीम मैं सोच के क्रिएट करी यहाँ पे। ऑस्ट्रेलिया अगर पहले बॉलिंग करती है यहाँ पे आप, बाकी ये टीम मैंने क्रिएट करी है। पैरी को मैं थोड़ा आउट ऑफ द बॉक्स रख के चल रहा हूँ। बाकी सदरलैंड वगैरह ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, ठीक है। ये मेरी हो जाएगी न्यू रूल्स के अकॉर्डिंग जो टीम बनेगी अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग करती है उस केस में। और ग्रैंड लीग की टीम वन रहेगी अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है उस केस में, ये रहेगी मेरी। ये ग्रैंड लीग की टीम टू रहेगी, ये ग्रैंड लीग की टीम थ्री रहेगी, ये टीम फोर रहेगी। बाकी मैं स्मॉल और ग्रैंड लीग की final team after toss Telegram पे दूंगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, जैसे बताया तो मिलते हैं फाइनल टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।